Hello students, welcome to my channel Mini School. Today I will teach you class second English unit 8 chapter the Mumbai Musicians. Musicians means संगीतकार जो सॉन्ग्स की ट्यून्स बनाते हैं और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाते हैं, उन्हें म्यूजिशियन कहा जाता है। सो चिल्ड्रन, आज हम पढ़ेंगे chapter the Mumbai musicians. Once upon a time there lived a donkey named Gupu. एक समय की बात है, गुपू नाम का एक डोंकी रहता था। डोंकी मीन्स गधा। लिव्ड, लिव की सेकेंड फॉर्म है, लिव मीन्स रहना। गुपू डोंकी का नाम है। तो एक समय की बात है, गुपू नाम का एक डोंकी रहता था।
He had worked for many years in the house of a farmer. Farmer means किसान, हाउस घर, मैनी ईयर्स बहुत सालों तक। वर्कड, वर्क की सेकेंड फॉर्म है, वर्क मीन्स काम। तो उसने बहुत सालों तक एक किसान के घर में काम किया था। He had carried many heavy sacks of corn and sugar cane from the farm to the factory. वह बहुत सारे भारी थैले, सैक मीन्स थैले या फिर बोरे, corn and sugar cane, corn means मक्का जिसे आप भुट्टा कहते हैं, शुगर केन गन्ने, गन्ने और मक्के और गन्ने के बहुत हैवी थैले वह फार्म से फैक्ट्री तक ले जा चुका था। फार्म मीन्स खेत, फैक्ट्री जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें मैन्युफैक्चर की जाती हैं। मैन्युफैक्चर मीन्स बनाना, जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। तो जो गुपू नाम का डंकी था वह बहुत भारी मक्के और शुगर केन के थैले खेत से फैक्ट्री तक ले जा चुका था। He was now very tired and old. Tired means थकना, ओल्ड बूढ़ा, नाउ अब, अब वह बहुत थका हुआ और ओल्ड हो चुका था। The farmer said to Gupu, farmer ने गुपू से कहा, you are a good donkey, तुम एक अच्छे डंकी हो। Take this sack of corn and go and see the world before you become too old. तो जो फार्मर था उसने गुपू से कहा कि तुम एक अच्छे डंकी हो। Take means low, this sack of corn, यह मक्के का थैला लो और जाओ, एंड गो और जाओ, सी द वर्ल्ड दुनिया को देखने के लिए, before you become too old, इससे पहले कि तुम ज़्यादा बूढ़े हो जाओ। तो जो फार्मर था उसने डंकी से कहा अब तुम जाओ दुनिया को देखो, इससे पहले कि तुम बूढ़े हो जाओ तुम दुनिया को देखो। और उसने एक कॉर्न का भरा हुआ थैला दिया।
Gupu smiled and said goodbye. Gupu मुस्कुराया और कहा गुड बाय। स्माइल्ड, स्माइल की सेकेंड फॉर्म है, स्माइल मीन्स मुस्कुराना। तो जो गुपू था वह मुस्कुराया और कहा goodbye. He set off towards the city of Mumbai. Set off went जाना या रवाना होना, city of Mumbai, Mumbai city की ओर, टूवर्ड्स मीन्स ओर, तो वह मुंबई सिटी की ओर रवाना हुआ या फिर चला गया। I am good at music. मैं म्यूजिक में अच्छा हूँ। म्यूजिक मीन्स संगीत। I will go to Mumbai and be a musician there. मैं मुंबई जाऊंगा और एक अच्छा संगीतकार, एक संगीतकार बनूंगा। On the way he met a dog. Way means रास्ता, रास्ते में वह एक डॉग से मिला। Where are you going asked Dupu. Dupu ने पूछा तुम कहाँ जा रहे हो। तो जो डॉग था उसका नाम था डुपू। तो डुपू ने पूछा तुम कहाँ जा रहे हो। I am going to Mumbai to be a musician. मैं मुंबई में म्यूजिशियन बनने जा रहा हूँ। Would you like to come too asked Gupu. Gupu ने पूछा क्या तुम भी आना पसंद करोगे। Yes I would replied Dupu. Dupu ने जवाब दिया हाँ मैं भी आऊँगा। Off went the two friends on the dusty road to Mumbai. तो वो दोनों फ्रेंड धूल भरी रास्ते से, रोड से, धूल भरी जो रोड थी उससे मुंबई की ओर चले गए। They saw a ball of fur in the middle of the road. तो उन्होंने एक फर से बनी फर की बॉल रोड के बीच में देखी। मिडिल मीन्स बीच में, सॉ सी की सेकेंड फॉर्म है, सी मीन्स देखना। तो जो वो दोनों फ्रेंड थे उन्होंने रोड के बीच में एक फर से बनी बॉल देखी। फर क्या होती है? एक रोएदार कोई चीज़, जैसे कोई मुलायम बाल होते हैं या फिर रोए होते हैं, उससे बनी बॉल देखी। Who are you they asked. तो उन्होंने पूछा तुम कौन हो। I am Furry the cat said the cat. Cat ने कहा मैं एक फरी कैट हूँ।
Would you like to come with us to become a musician? Asked Gupu and Dupu together. Gupu और डुपू ने एक साथ पूछा कि तुम म्यूजिशियन बनने के लिए हमारे साथ आना पसंद करोगी? Oh I would love to come along replied Furry. तो फरी ने, जो फरी थी उसने जवाब दिया कि मैं तुम्हारे साथ आना पसंद करूँगी। अलोंग मीन्स साथ। So off went the three together to become Mumbai musicians. तो वे तीनों मुंबई की ओर म्यूजिशियन बनने चले गए। Soon they met Kuku the cock. जल्द ही वो एक कुक्कू नाम के कॉक से मिले। ये है कुक्कू, कॉक मीन्स मुर्गा। I love music and wish you join your band. मैं म्यूजिक पसंद करता हूँ और आपके बैंड को ज्वाइन करना चाहता हूँ।
They all reached a house with a light. तो वे एक घर में पहुँचे, वे सारे एक घर में पहुँचे जहाँ पर लाइट जली हुई थी। They tired and hungry. Tired means थकना, हंग्री भूख। तो वे थके हुए और भूखे थे। They peeped in through the window and saw a table with delicious food. Peeped means झांकना, उन्होंने विंडो से झांका, विंडो मीन्स खिड़की, and saw a table with delicious food, और उन्होंने देखा कि एक टेबल में डिलीशियस फूड रखा हुआ है, स्वादिष्ट भोजन, स्वादिष्ट खाना। तो जैसे ही वो एक लाइट जहाँ पर एक घर में पहुँचे जहाँ पर लाइट जली हुई थी और वो बहुत भूखे भी थे और थके हुए भी थे क्योंकि वो दिन भर चले हुए थे। तो उन्होंने एक जो घर था उसमें खिड़की से उसके अंदर झांका और देखा कि एक टेबल में स्वादिष्ट खाना रखा हुआ था। They decided to sing to let the people inside know that they were musicians. तो उन्होंने डिसाइड किया कि वे गाना गाएंगे और जिससे कि अंदर जो लोग हैं उनको पता चल सके कि वो संगीतकार हैं। म्यूजिशियंस मीन्स संगीतकार। दे सैंग, वो गाना गाते हैं। आप पिक्चर में देख सकते हैं यहाँ पर वो तीनों गाना गा रहे हैं और यहाँ पर ये है हाउस और इसके अंदर ये हैं लोग, ये हैं लोग। दे सैंग, वो गाना गाते हैं। The people inside thought that ghosts and come to scare them. जो अंदर लोग थे उन्होंने सोचा कि ये भूत हैं। घोस्ट मीन्स भूत। Had come to scare them, scare means डराना, उनको डराने के लिए आए हैं। They ran away as fast as they could. वे भागे जितनी जल्दी हो सकता था। एज फास्ट एज जितनी जल्दी हो सकता था, could means सकता था, could can की सेकेंड फॉर्म है। तो जो अंदर लोग थे वो जितनी जल्दी हो सकता था उतनी जल्दी भागे। Gupu Dupu and Fari went into the house and ate the food till they could eat no more. Gupu Dupu और फरी घर के अंदर गए और उन्होंने खाना खाया। फूड मीन्स खाना, जब तक कि वो और ज़्यादा नहीं खा सकते थे। उन्होंने अंदर जाके पेट भर खाना खाया जब उनकी, जब तक कि उनकी भूख मिट नहीं गई।
अब हम वर्ड मीनिंग्स करेंगे। सैक्स मीन्स लार्ज बैग्स, बोरे, जो बड़े-बड़े थैले होते हैं उन्हें सैक कहा जाता है। Sugar cane, a stem from which sugar is produced, गन्ना। Factory means a place where goods are manufactured, कारखाना। Set off to leave on a journey, रवाना होना। Musician, a person who compose music, संगीतकार। टुगेदर विथ वन अनदर, मिलजुल कर। पीप्ड मीन्स लुक्ड
Through a small opening झांका। पीप मीन्स झांकना, पीप की सेकेंड फॉर्म है पीप्ड। पीप्ड मीन्स झांका। डिलीशियस टेस्टी स्वादिष्ट, घोस्ट एनीथिंग हॉन्टिंग भूत, स्केयर कॉजिंग फियर डराना। नेक्स्ट है reading is fun. Question number one, why did the farmer tell Gupu to see the world? Farmer ने गुपू से वर्ल्ड देखने के लिए क्यों कहा? Answer, the farmer told Gupu to see the world because she had become old and couldn't carry load anywhere. Farmer ने गुपू से वर्ल्ड देखने के लिए इसलिए कहा क्योंकि गुपू बूढ़ा हो चुका था और वो कहीं भी लोड कैरी करके नहीं ले जा सकता था। Question number two, why did Gupu, Dupu and Fari want to go to Mumbai? Gupu, Dupu और फरी मुंबई क्यों जाना चाहते थे? Answer, Gupu, Dupu and Fari wanted to go to Mumbai to become musicians. Gupu, Dupu और फरी मुंबई म्यूजिशियन बनने के लिए जाना चाहते थे। Question number three, why did the people in the house run away? घर के लोग क्यों भाग गए? Answer, the people in the house ran away because they all thought that ghost had come to scare them. घर के लोग इसलिए भाग गए क्योंकि उन्होंने सोचा उनको घोस्ट डराने आ चुके हैं।
अब हम न्यू वर्ड्स करेंगे। T I R E D tired, M U S I C I A N musician, P double E P D peeped, D E L I C I O U S delicious, G H O S T S ghosts, S C A R E scare. Next है let's sort out these words. Pick the words from the bags and put them on the right shelf. One has been done for you. Say the words aloud. तो इन शब्दों को अलग करो और जो बैग्स में वर्ड्स दिए हैं इनको हमें यहाँ पर राइट सेल्फ में रखना है। Then एक हमें दिया हुआ है जैसे एल ई जी लेग और नीचे P I G pig, T double E P deep और S M I L E smile और then इनको जोर से बोलना है। अब हम इन्हें छांट कर लिखेंगे। ये है लेग, तो इसके आगे हम लिखेंगे N E S T nest, B E double L bell और W E double L well. यहाँ पर ये थ्री वर्ड्स लिखे जाएंगे। Then P I ji pig है तो यहाँ पर आएगा F I S H fish, L I P lip और H I L H I double L hill. और थर्ड है D double E P deep, तो यहाँ पर आएगा T R double E tree, S T R double E T street, M E L meal और S E double E D seed. ये फोर वर्ड्स यहाँ पर आएंगे।
और then S M I L E smile, तो यहाँ पर हम लिखेंगे D I C dice, L I N E line, K I T E kite. तो यहाँ पर ये तीन वर्ड्स आएंगे। ऐसे ही आप भी अपनी बुक में लिखेंगे। नेक्स्ट है let's write. Do you play any musical instrument? क्या तुम कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हो? तो आंसर यहाँ पर आप लिख सकते हैं यस I play guitar या फिर यस I play piano. आप जो भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते होंगे उसे यहाँ पर आंसर में लिख सकते हैं। सेकंड क्वेश्चन है if no which instrument do you want to learn? अगर नहीं तो तुम कौन सा इंस्ट्रूमेंट बजाना सीखना चाहोगे? तो यहाँ पर आप आंसर में लिखेंगे I would like to learn piano या फिर जो भी इंस्ट्रूमेंट आप सीखना चाहेंगे आप यहाँ पर लिख सकते हैं। I would like to learn flute या फिर I would like to learn drum. तो ऐसे ही यहाँ पर आप अपने मन से आंसर लिखेंगे।
नेक्स्ट है add the word of the opposite gender in the given sentences. तो यहाँ पर जो नीचे सेंटेंसेस दिए हैं इनमें एक वर्ड कलरफुल वर्ड दिया है, जैसे मदर, तो इसका हमें लिखना है फादर, इनके अपोजिट जेंडर लिखने हैं। जैसे अंकल का aunt, lion, lioness, king, queen, man, woman, grandfather, grandmother. तो यहाँ पर हम कैसे लिखेंगे? Anju's mother and father came to the school. My uncle and aunt came to visit us on, on Monday. The lion and lioness looked lovingly at their cub. The king and queen sat on beautiful thrones. Thrones means सिंहासन, जहाँ पर किंग और क्वीन बैठते हैं। The man is running and woman is walking. My grandfather and grandmother went to the market. तो ऐसे ही आप भी अपनी बुक में लिखेंगे।
सो चिल्ड्रन, आज हमने पढ़ा chapter the Mumbai musicians. I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.